हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये MI TV है और इस MI TV में प्रॉब्लम आने लगी है कि ये ग्रीन लाइंस आ रही हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बीच में बहुत चौड़ी सी ग्रीन लाइन आने लग गई है। तो इसके लिए मैंने जो है टेक्नीशियन बुक किया था एम आई की ऑनलाइन वेबसाइट से, और अब मैंने टेक्नीशियन को बुलाया है, तो देखते हैं वो इसका क्या सोल्यूशन बना बताते हैं। बट जो विज़िट चार्जेस हैं वो 589 है इंक्लूडिंग जीएसटी, 499 उसके चार्जेस हैं विज़िट चार्जेस और 18% जीएसटी। उसके बाद अगर आप कुछ भी उसमें एक्स्ट्रा चार्जेस जो लगते हैं, आपके कुछ भी पार्ट्स ख़राब होता है तो वो अलग से चार्जेस हैं। और अगर आप एग्री नहीं करते हैं कि मुझे नहीं ठीक करवाना है तो 295 रुपीज़ जो है इसका कैंसलेशन चार्जेस है। तो विज़िट के बाद देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम आई है और ये क्यों ऐसा जो है ग्रीन लाइंस आने लग गई हैं। दोस्तों, तो टेक्नीशियन ने इस टीवी को ओपन किया था और इसमें एक वाइट कलर की पट्टी होती है पीछे, उस पर कार्बन जम गया था, तो उसको रबड़ से साफ़ किया और उसने बताया कि इसमें जो है उस पट्टी को हमें चेंज करना पड़ेगा, जिसकी कॉस्ट दो सौ, दो सौ से तीन सौ रुपये तक होगी। वो पट्टी चेंज करने के बाद फिर इसमें कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। टेम्परेली उसने अभी इशू फिक्स कर दिया है, बट दो दिन के बाद वो उस पट्टी को कंपनी से मंगवाएगा और उसके बाद आके चेंज कर देगा। रिविज़िट के कोई चार्जेस नहीं होंगे, बस वन टाइम ओनली जो है 589 जो है विजिट चार्जेस होते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.